आज हमारे साथ है संगीत के ऐसे सरताज जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। वो खुद Mumbai के वासी हैं और Mumbai में 60 घंटे की दहशत के बाद वो कैसा उन्हें महसूस हो रहा है, उन्हें क्या लगता है कि एक Mumbai वासी के तौर पे वो कितने सुरक्षित हैं, चलिए उनसे जानते हैं। SONU, स्वागत है आपका Live India पर।
धन्यवाद, thank you.
SONU, आप खुद Mumbai में रहते हैं, Mumbai के वासी हैं, आपको क्या लगता है जो कुछ भी Mumbai में हुआ उसके बाद एक आम नागरिक के तौर पर आप कितने सिक्योर हैं Mumbai में?
देखिए, ना केवल Mumbai में, ये सिर्फ बात Mumbai की नहीं है, ये पूरे भारत की है। इनफैक्ट पूरी दुनिया में आज जो आलम बना पड़ा है, जहाँ जहाँ ये कम्युनल टेंशन है, उस वजह से कब क्या हो जाए कुछ नहीं पता। 90 परसेंट ऑफ द लोग जो 90 प्रतिशत जो लोग हैं वो ये चाहते हैं कि लोग काम करें, पैसा कमाएं, रिसेशन चल रही है वैसे भी। और कुछ लोग ऐसे हैं जो उनके जो मेहनत को या उनकी उनकी ज़िंदगी को आधी कर देते हैं और वहीं पर ख़त्म कर देते हैं। तो इस वजह से असुरक्षा का भाव न केवल Mumbai में है बल्कि पूरे भारत में है और इसका सीरियसली अब हाई टाइम हो गया है। सीरियसली लोगों को अब इसका कुछ ना कुछ निवारण करना पड़ेगा।
आपको क्या लगता है कि इसके लिए क्या निवारण हो सकता है?
बहुत सारी चीज़ें, मतलब मैं ये कहता हूँ कि अगर आपको कोई बीमारी है तो आप बीमारी को उतनी बस ठीक करके फिर वो दोबारा बीमारी आ जाती है, फिर ठीक किया फिर दोबारा आ जाती है। आपको उसकी तह तक जाना पड़ेगा। मैं आपको हज़ारों एग्जाम्पल दे सकता हूँ। जैसे आज लोग बोल रहे हैं कि हमारे राजनेता रिज़ाइन कर रहे हैं, पॉलिटिशियन रिज़ाइन कर रहे हैं, वो वो सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं ये मुझे नहीं पता, पर इससे कुछ नहीं होगा। हमारे राजनेता अगर रिज़ाइन करेंगे तो जो नए आएंगे वो भी वही करेंगे जो ये कर रहे हैं। आप जब मच्छर या कॉकरोच मारते हैं तो मच्छर कॉकरोच मारने से दोबारा तो वो पैदा हो ही जाते हैं। आपको वो कीचड़ जो है, जब तक आप उसको साफ़ नहीं करेंगे तब तक मच्छर और कॉकरोच तो आते ही रहेंगे। तो you have to understand that आपको उसका पहला रूट कॉज देखना पड़ेगा कि हो क्या रहा है, किस किस लेवल पे बदमाशी होती है। पहला, आपको जितने भी एनकाउंटर स्पेशलिस्ट्स को आपने बेइज्जत करके निकाला था, जिन लोगों ने कुछ भी किया लेकिन उनसे लोग डरते थे और उन्होंने बड़े बड़े टेररिस्ट को या अंडरवर्ल्ड के लोगों को मारा है, पहली बात तो उनको वापस सलाम करो, उनको नमस्ते करो, उनको इज्जत से वापस अपनी कुर्सी बख्शो, चाहे वो दया नायक हो, चाहे वो प्रदीप Sharma हो या जो भी वागल साहब जो भी हो, जितने भी लोग हैं उनको पहले वापस लाओ, क्योंकि वो लोग हमारे सशक्त, उनको उन्होंने इतने लोगों को मारा, चाहे जो भी है, हम हमें क्या पता। ये भी तो हो सकता है कि जिन लोगों ने उनका नाम लिया है उन्होंने बदले की भावना से लिया हो, जिनका उन लोगों ने आ, आ, कुछ बुरा किया हो, जिनको उन्होंने थ्रेटन किया हो अपने कार्यकाल के दौरान, जब वो लोग पकड़े गए तो उन्होंने नाम लिया हो कि हमको इसने हम हमारा ये साथी था, हमारा ये सहयोगी था। तो कुछ भी हो सकता है। पहली बात तो ये है, we must we must very clearly understand, जब तक हमारे पास स्ट्रॉन्ग लोग नहीं होंगे पॉलिटिकल सिस्टम में या पुलिस के सिस्टम में, तब तक हम लोग हमेशा यूं ही आतंकवाद के लिए हम लोग एकदम एकदम ईजी टारगेट होंगे। तो पहली बात तो हमको उनको वापस लाना चाहिए। ऐसे कितने सारी चीज़ें हैं जो हमको ठीक करनी है। इतने समय से बताया जा रहा था कि आतंकवाद का कुछ अटैक हो सकता है, हो सकता है। कर क्या रहे थे हम लोग? पुलिस को कुछ पता ही नहीं। आपको पता नहीं, मैंने मेरे दोस्तों से बात की है, पुलिस को जो उन्होंने पिदाया है आतंकवादियों ने, उन्होंने ताज में पिदाया है लिटरली। अंधेरे में वो लोग शूट कर रहे थे और पुलिस को पता भी नहीं था कि गोली कहाँ से आ रही है।
SONU, आपको नहीं लगता कि हमारी जो पुलिस लोग कर्मी हैं वो कहीं ना कहीं उनमें कुछ ना कुछ कमियाँ हैं? आज भी उनके पास लाठी हैं, उनके पास जो गन्स वगैरह हैं वो आज भी पुराने मॉडल की हैं।
बिल्कुल कमी है।
जहाँ आतंकवादी ए के फोर्टी सेवन लेके चलते हैं, वहीं हमारे पुलिस वाली आज भी वही पुरानी बंदूकें लेके चल रहे हैं।
देखिए, इस तरह का इतना बड़ा अटैक होगा ये शायद पुलिस ने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। अगर कल्पना की होती तो शायद उसका तैयारी की, उसकी तैयारी की होती। पर मेरा मतलब यह है कि कल्पना क्यों नहीं की थी? क्यों नहीं की थी कल्पना? तुमने सोचा क्यों नहीं?
देखिए, जैसे अमेरिका में हुआ, उसके जब तक ये पहला ही वो अटैक था, ठीक है, उसके बाद आज तक हमने वहाँ पे कोई आतंकवादी हमला नहीं सुना।
बिल्कुल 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 नहीं हुआ।
India में ही ऐसा क्यों हो रहा है?
India में लोग, मेरे ख्याल से India में भारत के लोगों की टॉलरेंस बहुत ज़्यादा है। इनकी अति होती नहीं है। इनकी अति तभी हो जानी चाहिए थी जब पहली बार बॉम्बे के ब्लास्ट्स हुए थे। उस समय उनकी अति नहीं हुई। उसके बाद में कंधार का हाईजैक हुआ, हम लोगों ने इतना बड़ा टेररिस्ट वहाँ पर भेज दिया जो अभी तक हमारी सेवा कर रहा है वहाँ से बैठ के। उसके बाद में अक्षरधाम साधुओं को मारा, तब भी लोग चुप रहे, लोगों ने कुछ रिटेलिएशन नहीं किया। संकट मोचन में हुआ, उसके बाद वैष्णो देवी में भी गोलियां चलती हैं, अमरनाथ में भी गोलियां चलती हैं, उसके बाद जयपुर में, उसके बाद दिल्ली में इतना हुआ। हम लोगों का जो टॉलरेंस है ना, जैसे आज मैं सुबह सोकर उठा, मेरा गुस्सा थोड़ा कम हो गया है। जितना गुस्सा मुझे कल था थोड़ा कम हो गया है। तो मैं सोच रहा हूँ कि ये गुस्सा तो ऐसे करते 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 कम होता रहेगा, क्योंकि ये मेमोरी है ना, याददाश्त कम होती रहती है। हमको किसी तरीके से अपनी याददाश्त को और प्रखर करना पड़ेगा, ये गुस्से को बिल्कुल बहुत निरंतर रखना पड़ेगा, तभी हम कुछ इलाज कर पाएंगे। आज इतनी बड़ी पीस रैली हो रही है Mumbai में, उसके बाद क्या होगा? रैली में तो पचास हज़ार लोग आ जाएंगे स्टार्स को, एक्टर्स देखने के लिए, उसके बाद क्या होगा? उस रैली से क्या होगा? हमें सोल्यूशन ढूंढना है। हमको गेटवे ऑफ India में जाकर पचास हज़ार लोगों को खड़ा करके वापस सिक्योरिटी हासिल नहीं करना। तो मेरे हिसाब से हम लोग कैंडल लाइट और पीस गैदरिंग, होर्डिंग लेके बदलो बदलो, हमको कुछ, हमको इनफ is enough कर रहे हैं। हमको सोल्यूशन ढूंढने पड़ेंगे। सोल्यूशन क्या है? पहला सोल्यूशन ये कि इनकाउंटर स्पेशल को वापस लाओ, पहली बात तो ये। I am talking about solutions, I am not talking about कैसे रिएक्ट करें। We have to find solutions.
SONU, जो नेता है इतना दुखद घटना होने के बाद भी अपनी टिप्पणियां देने से बाज नहीं आ रहे हैं। आपको क्या लगता है हमारे देश की भागदौड़ क्या सही हाथों में है?
देखिए, एक बड़ी अच्छी कहावत है, every country deserves the government they get. हम शायद ये डिज़र्व करते भी हैं। हम लोग अपने पॉलिटिशियन को गाली देते हैं, क्या हम कम हैं? एक तीन मिनट के लिए किसी भी सिग्नल के, भारत के किसी भी कोने में, दिल्ली हो या बॉम्बे हो, तीन मिनट के लिए रेड लाइट ऑफ करके देखिए क्या होता है हमारे देश में। लोग पागल के तरीके से गाड़ियाँ यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ लगा लेते हैं, है ना? तो हम किस हिसाब से पॉलिटिशियन को ब्लेम, ब्लेम करते हैं? हमारे ही तो वो लोग हैं जो आगे, आगे गए हैं। क्या हम बड़े सही हैं? हम एज अ ह्यूमन बीइंग, आम जनता के रूप में हम लोगों को पहले अपने को चेंज करना पड़ेगा।
तो आपको क्या लगता है आम जनता को क्या स्टेप्स उठाने चाहिए इस चीज़ को लेकर और नेताओं को क्या क्या करना चाहिए?
आम जन, बताऊँ मैं आपको सबसे सबसे इंपॉर्टेंट बात जो हमको करनी चाहिए, जब कोई भी लड़का, कोई भी लड़की 18 साल की उम्र में जब ट्वेल्थ पास करता है या कॉलेज पास करे जो 21 के साल में, उनको दो साल मिलिट्री ट्रेनिंग दो। इतनी देशभक्ति की भावना अंदर आएगी ना, जब वो दो साल उनको मालूम पड़ेगा कि कैसे मर मर के ये लोग, ये जो हमारे हमारे मिलिट्री वाले लोग हैं, ये सर्दी में गर्मी में कुछ चंद हज़ार रुपए की तनख्वाह में अपना घर चलाते हैं और ख़ुद उसमें संतुष्ट भी रहते हैं। हम लोग परवाह ही नहीं करते और वो लोग वहाँ पर गोलियाँ खा रहे होते हैं और उनकी देशभक्ति भावना हो रही होती है। जब तक एक एक भारतीय, मतलब मुझे बोले तो मैं आज चला जाऊँगा कि मुझे अगर दो साल अपने मैं कुछ नहीं कमाऊँ और मैं सिर्फ ये कर, मुझे बोले दो साल every Indian should be put into army और और नेवी और व्हाट उनको मिलिट्री ट्रेनिंग देनी बहुत ज़रूरी है, तब जाके इनको थोड़ा डिसिप्लिन आएगा लाइफ में। क्योंकि मैं किसी भी पॉलिटिशियन को दोष इतना नहीं देता, क्योंकि आफ्टर ऑल वो गवर्न भी तो हमको कर रहे हैं। मैं अगेन बोलता हूँ, आप रेड लाइट ऑफ करके देखिए, आपने देखा होगा क्या होता है हमारे देश में। फिर एक कंडक्टर आता है और वो बस को चलाता है।
और जो टिप्पणियाँ कही जा रही हैं, एक तरह से देखा जाए शहीदों के लिए तक टिप्पणी की गई है, आपको लगता है वो सही है?
देखिए कैसे सही हो सकती है? पर मेरा मतलब यह है कि वही सही हैं, वही गलत है और हम सही हैं, ये भी नहीं है। वो भी गलत हैं, हम भी गलत हैं। जब हम सही होंगे तो उनको भी सही होना पड़ेगा, क्योंकि वो वो क्यों गलत, वो ऐसी बात कैसे बोल गया आदमी, वो क्यों बोल गया? उसको पता है कि ये देश में लोग कुछ भी सुन लेते, कुछ भी कर लेते हैं, और वो पावर में है आज और उसके पास इतनी सिक्योरिटी है, उससे सिक्योरिटी छीन लो ना, छीन लो सिक्योरिटी, उससे मालूम पड़े, उसे मालूम पड़े कि मरना क्या होता है, उसे मालूम पड़े कि जब कोई अपना बेटा खोता है तो उसका पूरा हक है कि वो पूरी दुनिया में तबाही मचाने का पूरा हक है उसका, क्योंकि इतना गुस्सा, इतना दुख, इतना बच्चे को पालना क्या होता है। और वो आदमी ये बात कह गया कि इसके घर में कुत्ता भी नहीं आता। सोचिए कि वो उसने एक आम जनता को कितना टेकन फॉर ग्रांटेड लिया होगा। और एक वो ही नहीं है, और भी सारे ऐसे हैं, पर वो सभी गलत हैं और हम सही हैं, ऐसा भी नहीं है। We have to also change ना, अगर हम नहीं बदलेंगे तो वो कैसे बदलेंगे?